Welcome Amar sir YouTube channel पर आप सबों का स्वागत है। SBI clerk mains exam 2023-24 जो फरवरी के लास्ट में होना है, इसके लिए आज मैं ज़बरदस्त स्ट्रैटेजी बनाने जा रहा हूं। मैं इस वीडियो में क्या-क्या बात करूंगा पहले बता देता हूं। सबसे पहले अर्ली स्टार्ट का मायने क्या है, उसके फ़ायदे क्या हैं, इस पर बात करूंगा। एग्ज़ाम के लिए स्ट्रैटेजी बनाने के पहले मैं previous years के पेपर का एनालिसिस करूंगा, बताऊंगा स्पेशली maths को ध्यान में रख करके कि कहां से कितने क्वेश्चंस आए और उसका क्या मायने है, और उसको ध्यान में रख करके इस साल के लिए क्या स्ट्रैटेजी बनती है। इसके अलावा ओवरऑल स्ट्रैटेजी पर भी बात होगी, जो दूसरे एस्पेक्ट्स हैं जो कि इसको प्रभावित करते हैं, निर्णायक होते हैं, उन पर भी बात करूंगा। तो चलिए सबसे पहले शुरू करते हैं हम लोग कि जो एग्ज़ाम का पैटर्न है आपका, देखिए जो एग्ज़ाम का पैटर्न है आपका, ये सबसे पहले आपके फेवर में है, लेकिन स्टार्ट यहां से होगा कि दो दिनों का एग्ज़ाम हो गया, फिफ्थ एंड सिक्स्थ जनवरी प्री एग्ज़ाम, और टेंथ और एलेवेंथ को होना है। जिनका एग्ज़ाम पहले हो गया उनके पास लगभग वन वीक का समय है। मतलब ये जो फाइव टू सेवन डेज हैं ये एक्स्ट्रा हैं। Early start will lead to success. आज से, अभी से भिड़ जाइए। मुझे तो बहुत अच्छा नजर आ रहा है सीन। फरवरी के लास्ट में मेन एग्जाम होना है, आपके पास 40 डेज से ज़्यादा का टाइम है, एग्जैक्ट डेट आना बाकी है। 40 डेज में वो स्टूडेंट जिसने कि SBI clerk pre exam अच्छे से दिया है और जो पास करने जा रहा है, यानी कि जिसका कि सब्जेक्ट पर कमांड है, वो इन 40 डेज की स्ट्रैटेजी को सक्सेस स्ट्रैटेजी में बदल सकता है। कैसे, बात करता हूं। और भी कौन से फैक्टर हैं जिन पर यदि ध्यान दिया जाए तो सफलता सुनिश्चित हो। सबसे पहले तो एग्ज़ाम का जो नेचर है ना, वो उन स्टूडेंट के फेवर में जाता है जो रियल में मन लगा करके पढ़ते हैं। किसी कारण से सिलेक्शन नहीं हो पा रहा है, इस बार सिलेक्शन जरूर होगा। कोई सेक्शनल कट ऑफ नहीं है, यानी किसी सेक्शन में कोई मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स नहीं है कि उसको क्वालिफाई नहीं कर सके तो फिर पास नहीं कर सकेंगे, ऐसा तो है ही नहीं, न प्री में था न मेन में। सिर्फ मेन एग्जाम में ओवरऑल कैटेगरी वाइज एक मिनिमम ओवरऑल कट ऑफ रहेगा, ये मेन एग्जाम में है, प्री में नहीं था। देखिए लास्ट ईयर के क्वेश्चन का यदि आप एनालिसिस करते हैं तो क्या नजर आता है, उस पर पहले बात कर लेते हैं और तब मैं इस पर आऊंगा फिर से। ये लास्ट ईयर के क्वेश्चन का एनालिसिस देखिए क्या आया था। डेटा इंटरप्रिटेशन maths में डेटा इंटरप्रिटेशन के 4 सेट्स आए, 5 5 क्वेश्चन करके, यानी 20 क्वेश्चंस आए। ये तो कमोबेश ऐसा ही रहेंगे। देखिए ना, एनालाइज करने पर आपको समझ में आ जाएगा। कैसलेट डीआई दरअसल डेटा एनालिसिस है। इसके 3 नहीं 4 सेट्स आए, ठीक है, इसके 4 सेट्स आए, 4 सेट्स आए, 4 2 2 2, टोटल 10 क्वेश्चन, 10 क्वेश्चन। क्वाड्रेटिक इक्वेशन अब अलग से आना बंद हो गया, जो कि प्री में काफी आता है। वो कैसलेट के शेप में आया, क्वाड्रेटिक इक्वेशन कैसलेट के शेप में आया। ये नई नया नया चेंज है। इंफॉर्मेशन दे करके, क्वाड्रेटिक इक्वेशन दे करके, और उसके बाद 2 क्वेश्चंस उस पर रहते हैं। कैसलेट डेटा एनालिसिस के रूप में आया। इस बार उम्मीद है कि नंबर सीरीज में भी डेटा एनालिसिस इंट्रोड्यूस हो जाए, यानी कि कैसलेट में वो भी शामिल हो जाए। मिसलेनियस इनइक्वालिटी, जिसको हम क्वांटिटी 1 क्वांटिटी 2 कहते हैं, इससे 3 क्वेश्चंस आए। वो 3 भी हो सकता है, 4 भी हो सकता है, 5 भी हो सकता है। जैसे ये कैसलेट है, 4 क्वेश्चन का एक कैसलेट, फिर 2 2 2 2 क्वेश्चंस के कैसलेट। कुछ नहीं है, वर्ड प्रॉब्लम्स को कैसलेट शेप में एनालाइज करने की कितनी कैपेसिटी है वो चेक करने के लिए ये फॉर्म है। जरा गौर कीजिए, 1 question algebra, second number system, वो भी एक तरह से अलजेब्रा, और थर्ड प्रोबेबिलिटी से आए। लास्ट ईयर में ऐसा हुआ, लेकिन इसमें और आने का चांस क्या बनता है, ज्योमेट्री एंड ट्रिग्नोमेट्री, जैसे कि पीओ के मेंस में होता है। तो इस बार हो सकता है ज्योमेट्री, हो सकता है नहीं, मेरा तो दिल कहता है कि ज्योमेट्री से क्वेश्चन पक्का रहना है। नंबर सिस्टम प्रोबेबिलिटी में कोई एक रहेगा, अलजेब्रा तो रहेगा ही रहेगा। संभव है 3 के बजाय 4 क्वेश्चन हो जाए इस बार, ठीक है। नंबर सीरीज से अलग से 2 क्वेश्चंस आए, वो 2 भी हो सकता है, 3 भी हो सकता है।
अप्रॉक्सीमेट वैल्यू से 3 क्वेश्चंस आए लास्ट ईयर में, और अरिथमेटिक क्वेश्चंस 12 आए। 12, वो 12 कहां कहां से आए और कौन से चैप्टर बचते हैं उसको भी मैं दिखाता हूं। इसको देखिए, जो आए इस पेपर में, जो नहीं आए यानी आगे आएंगे, ठीक है। अच्छा, देखिए, प्रॉब्लम्स बेस्ड ऑन एजेस से 1, एवरेज से 1, परसेंटेज से 1, सिंपल इंटरेस्ट से 1, मेंसुरेशन से 1, प्रॉफिट एंड लॉस से 1, मिक्सचर एलिगेशन से 2, टाइम एंड डिस्टेंस से 1, बोट एंड स्ट्रीम से 1, टाइम एंड वर्क से 2। यहां कुल कितने क्वेश्चन होते हैं? 12 क्वेश्चन। ये 12 क्वेश्चंस आए, ये चैप्टर से नहीं आए तो टाइम एंड वर्क आ गया तो पाइप्स एंड सिस्टर्न आ जाएगा, टाइम एंड डिस्टेंस आ गया तो ट्रेन आ जाएगा, एवरेज से आ चुका है, पर एवरेज तो ऐसा चैप्टर है जो टाइम एंड डिस्टेंस से लेकर के सिंपल इंटरेस्ट तक में यूज होता है, एजेस तो उसके बिना होता ही नहीं है। परमुटेशन कॉम्बिनेशन नहीं आया, आ जाना चाहिए इस बार। प्रोबेबिलिटी क्वांटिटी 1 क्वांटिटी 2 में आया, इस बार इसमें आने का चांस बनता है। कंपाउंड इंटरेस्ट जो कि सिंपल से आया तो इस बार कंपाउंड से आ जाएगा। मतलब क्या है इस एनालिसिस का मायने क्या है? पूरा क्वांट जो अच्छे से पढ़ा है, कोई भी सेक्शन छोड़ा नहीं जा रहा है, क्वेश्चन का लेवल डेप्थ में है लेकिन वो लेवल नहीं है जो बैंक पीओ का है। दरअसल एसबीआई पीओ का ये छोटा भाई है, ये सही वर्ड है इस एग्जाम के लिए। इसमें जो अच्छे से प्रिपरेशन करेंगे वो 50 में 35 प्लस जरूर लाएंगे, लेकिन 30 लाना अपने आप में बड़ी बात है। और सिलेक्शन के लिए, जो कि सिलेक्शन तो सब मिला के होगा ना, लेकिन सिलेक्शन के लिए आपको बहुत दूर तक आगे बढ़ा देगा यदि आप 30 प्लस करते हैं। आपके पास टाइम भी रहता है इसमें, सही अप्रोच के साथ सॉल्व करना है। कुछ क्वेश्चन जिसमें लगता है कि आपसे नहीं बनेगा, ऐसा तो बहुत टेढ़ा होता नहीं है, लेकिन हर स्टूडेंट का अपना एक वीक एरिया होता है, तो उससे अगर क्वेश्चन आया तो उसको आप स्किप कर देंगे अगर जल्दी, तो फिर बाकी क्वेश्चन सॉल्व कर लेंगे समय पर।
ये समझ में आ रहा है? पूरा क्वांट पढ़ना है, पूरा क्वांट पढ़ना है, पढ़ सकते हैं। अगर आप आज तैयारी शुरू करते हैं, 40 डेज आपके पास पक्का है, तो इन 40 दिनों में क्वांट का कोई सेक्शन छूटेगा नहीं, क्योंकि आप प्री क्वालिफाई कर रहे हैं, क्योंकि आपको सारे सब्जेक्ट का नॉलेज है। प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस का कोई विकल्प नहीं। उन क्वेश्चंस को जितना बनाएंगे उतना ही आपके चांसेस बढ़ेंगे। मैं तो youtube videos में दे ही रहा हूं, और अब मेंस के लिए सिलसिला आज से शुरू भी हो रहा है। मेंस वीडियोस पहले से प्री और मेंस के रूप में अलग से अरेंज्ड वीडियोस हैं, दो अलग-अलग प्लेलिस्ट में। तो मेंस वाले पर अब कंसंट्रेट कर जाइए, उन वीडियोस को देखिए, और अगले 40 दिन में तो मैं क्या-क्या न दे दूंगा, यानी मैं अकेले आपको पास कराने जा रहा हूं। रोज वीडियोस से जुड़िए, जब भी आता है नोटिफिकेशन आएगा, आप सब्सक्राइब किए हुए रहेंगे और बटन प्रेस किए हुए रहेंगे तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। इन वीडियोस को देख करके आपका रिजल्ट सुनिश्चित है। आज शुरू करते हैं तो ये पहली सबसे इंपॉर्टेंट बात है। देखिए, इसमें जो हम लोग बात कर रहे थे, क्वांट में में 45 मिनट्स है आपके पास, तो 50 में मान लीजिए कि आप 30 से 35 क्वेश्चन अटेम्प्ट लेते हैं, तो 45 मिनट्स में 35 क्वेश्चंस जरूर ले सकते हैं अटेम्प्ट। और 35 लें और 30 प्लस का स्कोर हो, कोई रोक नहीं सकता आपको पास करने से, तय है। एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि बहुत सारे स्टूडेंट का मैथ्स या रीजनिंग इसमें थोड़ा कम स्कोर होता है। जितना भी कोशिश करते हैं एग्जाम में कुछ ना कुछ गड़बड़ हो जाता है। 40 दिन है आपके पास, इसलिए मैं कहता हूं हर स्टूडेंट से अभी भी समय है। हालांकि मैंने कहा था प्री के प्लानिंग के समय ही कि जनरल इंग्लिश और जनरल एंड फाइनेंशियल अवेयरनेस दो ऐसे सेक्शन है जिसकी तैयारी नहीं की जाती, जिसका स्वभाव बनाया जाता है, रोज उससे जुड़े रहने का। तो चलिए, अभी तक आपने जो किया नहीं किया, नेगेटिव नहीं सोचना है। 10 दिन बाकी नहीं है, 20 दिन नहीं है, 20 डेज होता तो अलग बात होती। 40 डेज कम से कम है आपके पास, और इसलिए इन 40 डेज में बहुत बढ़िया से आप प्रिपरेशन कर सकते हैं। प्री में इंग्लिश तो था ना, करंट अफेयर्स भले नहीं था, इनका सही ढंग से प्रिपरेशन करके लास्ट 6 मंथ्स का, मैं उसको उस पर थोड़ा जोर देता हूं, अलग से बात करता हूं, इनको स्ट्रांग कर लेंगे तो कभी अगर इसमें किसी को दिक्कत हुई, थोड़ा कम स्कोर हुआ, वो बैलेंस कर लेगा, क्योंकि 40 डेज है, इसलिए मैं ये बात कह रहा हूं।
देखिए ऐसा है, रीजनिंग आपका जो सोर्स रहा है उसके उस पर विश्वास कीजिए। previous years paper को लेते हो, जहाँ से पढ़े हैं, जिनसे पढ़े, जनरल इंग्लिश जो सोर्स रहा है जिस जिस स्टूडेंट का, उसको बदलने की जरूरत नहीं है। previous years के क्वेश्चंस को उसके साथ ऐड कर लीजिए और previous years के क्वेश्चंस को बनाइए। जनरल इंग्लिश में भी previous years के अगर आप 20-25 सेट कर लेते हैं और उस पर विश्वास करते हैं और ग्रामर रूल ठीक कर लेते हैं तो आपकी इंग्लिश बहुत अच्छी हो जाएगी। रीजनिंग में अभी चूंकि 40 डेज है, पजल पर थोड़ा ज़्यादा ध्यान दीजिए। यही आपका वीक एरिया भी है, यही चैलेंजिंग भी है, यहीं पर फैसला भी होना है। लेकिन पजल्स के डिफरेंट पार्ट्स होते हैं, उसमें सिटिंग अरेंजमेंट, ब्लड रिलेशंस जो परंपरागत हैं, जिनकी इंग्लिश रीजनिंग थोड़ी वीक है, वो इनको तो कर लें। जो एरिया आपको आता है उस पर कमांड हासिल करें, जो नहीं आता है उसमें से कुछ भाग को पकड़िए और उसकी प्रैक्टिस कीजिए। नेगेटिविटी मत आने दीजिए, क्योंकि किसी भी एक सेक्शन में अगर आपका वीक है तो कोई फर्क नहीं पड़ता, नो सेक्शनल कट ऑफ, इसलिए घबराना नहीं है। रीजनिंग गड़बड़ हो गया, मैथ संभाल लेगा, करंट अफेयर्स संभाल लेगा, इंग्लिश संभाल लेगा। इसीलिए तो मैं सब पर जोर देने के लिए कह रहा हूं। और अर्ली स्टार्ट यही बेनिफिट देता है। 10 दिन के बाद ये स्थिति नहीं रहेगी, फिर आपको चूजी हो जाना पड़ेगा। फिर इंग्लिश वीक है तो भाई वीक रहेगा, करंट अफेयर्स वीक है तो वीक रहेगा, लेकिन आज अगर आप स्टार्ट करते हैं तो वीक नहीं रहेगा। यही महत्व है और इसीलिए मैं आज ही ये वीडियो बना रहा हूं। लास्ट 6 मंथ्स का करंट अफेयर्स पर कंसंट्रेट कर जाइए। एक से ज़्यादा मैगजीन प्लस आपके पास जो कुछ भी सोर्स है जिसको आप फॉलो करते हैं उस पर विश्वास कीजिए, लेकिन न्यूज़पेपर पर ध्यान देना शुरू कर दीजिए। उसमें स्पोर्ट्स न्यूज़, न्यूज़पेपर में sports news, economical news, national international जो पॉलिटिकल न्यूज़ है वो जरूर देखें, जरूर देखें। आप जहां रहते हैं, जो ज्वलंत मुद्दे हैं, करंट बर्निंग इश्यूज हैं, उन सब पर ध्यान दीजिए। और जो बड़े चेंजेस हो रहे हैं, जिनका कॉन्स्टिट्यूशनल चेंजेस से संबंध है, जो नेशनल लेवल पर जो जिसका इंपॉर्टेंस रहता है, वही आपके लिए मायने रखता है। उन्हीं चीज़ों पर आप गौर दें। एक डेली न्यूज़पेपर और डेली न्यूज़ इसको कंटिन्यू कर जाते हैं तो देखिएगा कि जो भी चीज़ें आप पढ़ रहे हैं वो आपको आसानी से याद हो जाएंगी।
मतलब आपका जो प्रिपरेशन है ना, आपका जो सोर्स है ना, उस पर मैं कमेंट नहीं कर रहा हूँ। हर स्टूडेंट का अपना अपना है कि कोई किसी को फॉलो करते हैं, कोई किसी वेबसाइट को, कोई किसी टीचर को, कोई किसी मैगजीन को, किन्हीं का रेडियो पर होता है क्योंकि सारी सुविधाएं अवेलेबल नहीं है। तो जिनका जो है लेके चलिए, विश्वास कीजिए हर जगह आज मौजूद है चीज़ें। सवाल है उसको सिस्टमेटिकली कौन पढ़ता है, समझ के कौन पढ़ता है, जिससे कि उसको याद हो जाए। रट करके तो चीज़ें होती नहीं है, नेचुरल वे में याद होना चाहिए। मैं लगातार आपके साथ हूँ। मेंस के लिए स्पेशली जो प्लेलिस्ट बना हुआ है उसमें वीडियोस देने जा रहा हूँ, दे रहा हूँ, इनको आप फॉलो कीजिए, आपको सक्सेस ज़रूर मिलेगा। समय समय पर मैं आपको गाइड करता रहूँगा कब क्या चेंजेस आपको लाने हैं। Okay, all the best, bye.